क्या मैं आया तो मैं घर पे नहीं था, मैं घर पे नहीं था, अपनी बड़ी बेटी को छोड़ने गया था इसके घर पे। वापसी में मैं आया, पीछे से हमारे बेटे की गाड़ी ख़राब हो गई थी, एक्सल टूट गया था, तो वहाँ पर मैं था। छोटा बेटा भी वहीं था, बड़ा बेटा भी वहीं था, समझे। और फिर मैं आ गया, मैं मैं इधर आ गया, ढाई बज रहे थे, पौने तीन ढाई बज रहे थे। मैं जब दरवाज़ा बजा रहा हूँ, कोई खोल नहीं रहा है, तो लॉक था, चाबी थी मेरे पास, तो खोल के मैं अंदर आ गया। मैंने देखा तो मेरी बेटी पड़ी हुई है।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं Shahid Saqlain हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 20 अक्टूबर है, इतवार का दिन है। गुज़श्ता रोज़ मैंने आपके साथ एक बहुत ही अफसोसनाक खबर शेयर की थी और ये खबर Karachi थी, Karachi से थी। ये ली मार्केट है, ज़ैनब मार्केट है। यहाँ पे सातवें फ्लोर पे जो है वो एक फ़्लैट से चार जो है वो लोगों की ख़वातीन थी चार, उनकी लाशें बरामद हुई थी और साथ में बेड के नीचे से तीन माह की एक बच्ची भी मिली थी। अब मैंने आपको गुज़श्ता वीडियो में बताया था कि ये ख़वातीन जो है इनका ताल्लुक़ एक ही घर से था। घर में तीन मर्द मौजूद, मतलब उस वक्त नहीं थे लेकिन घर के तीन मर्द हैं और पुलिस ने जो है इन लाशों को अपनी कस्टडी में लिया था और उसके बाद पुलिस ने अपनी तफ्तीश का आगाज़ किया था। वालिद जो थे, जो इस घर के आ, जो सरबराह थे, उनकी गुफ्तगू थोड़ी सी आपने सुन ली, आगे चल के उनकी गुफ्तगू आपको मज़ीद भी सुनाता हूँ। उन्होंने वाक़या को नरेट किया और उन्होंने जो है शक का इजहार किया था अपने ही बेटे पे, बिलाल नामी उसका बेटा है, और उसके ऊपर शक का इजहार किया था। और फिर उसके बाद जो है पुलिस ने अब इसका मुकदमा बाकायदा तौर पे इसी फ़ारूक जो घर का सरबराह है उसकी मुद्दइयत में दर्ज कर लिया है। बिलाल जो इस घर का बेटा था उसको पुलिस ने गिरफ़्तार किया। उसने जो है इस गिरफ़्तारी के दौरान जो तफ्तीश हुई है उसमें क्या इंकशाफात किए हैं, उसने कत्ल का एतराफ़ कर लिया है। उसने बाकायदा तौर पे ये बताया है कि उसने अपनी बहन को, भांजी को, माँ को, इन सबको क्यों कत्ल किया है और ये बिलाल जो है ये क्या करता था, क्या काम था, और ये सारी तफसीलात जो है आज की इस वीडियो में, क्योंकि अब इसके ऊपर डेवलपमेंट आ चुकी है, कोशिश थी कि जो भी इसके ऊपर डेवलपमेंट वो आपके साथ शेयर करूं। बहरहाल जी पुलिस के मुताबिक मरने वालों में तेरह साल अलीना थी, अठारह साल मदिया, उन्नीस साल आयशा और इक्यावन साल शहनाज, जो कि इस घर की जो वालिदा थी इन बच्चों की और जो फ़ारूक है उसकी वाइफ थी। एस पी सिटी जो है, S S P city Arif Aziz, वो कहते हैं कि जी घर कत्ल के वारदात के बाद घर में जो है वो चारों ख़वातीन मौजूद थीं और चारों लाशें जो है अलग अलग कमरों से मिली थीं। कातिल आला कत्ल समेत फ़रार हुआ था और जो इन सब ख़वातीन के जो घर के सरबराह हैं मोहम्मद फ़ारूक, वो ये बताते हैं कि ख़वातीन में मेरी बीवी, बेटी, नवासी और एक बहू शामिल है और वारदात के वक्त मैं और मेरे दोनों बेटे घर पर नहीं थे। अच्छा, ये जो कातिल है बिलाल, जिसके हवाले से कहा जा रहा है पुलिस के सामने जिसने एतराफ़ किया है, ये हैरान कुन तौर पे जो है।
एक तो ये कुछ अर्सा पहले जो है बताया ये जा रहा है कि कुछ दो माह कबल जो है ये उम्रा करके आया था, अल्लाह ताला का बाबरकत घर देख के भी आया था और साथ साथ इसने जो है अपना अपनी जो इसकी वाइफ थी उसको भी ये तलाक दे चुका है। अब पुलिस तफ्तीश में ये चीज़ सामने आई कि इसने उसको भी तलाक दी थी। अच्छा, ये थोड़ा सा नफ्सियाती मरीज़ भी बताया जा रहा है कि अपने आप को ये वहाँ पे जो पुलिस कस्टडी है उसमें जो है अपने आप को ऐसे शो कर रहा है जैसे थोड़ा सा पागल हो। बताया ये जा रहा है कि जिसने इतराफ़ जुर्म कर लिया है और इसने कहा है कि मैंने ही तीनों को कत्ल किया है और दो हफ्ते कबल ये उम्रा करके आया था। गालिबन मैं दो महीने कह गया तो गलत कह गया हूँ, ये दो हफ्ते। और ये इसने जब पुलिस ने इससे पूछा कि भाई मामला क्या है, तो इसने ये बताया कि जी जो मेरी इनके घर में असल में इनकी एक बहन थी बिलाल की, जो इस घर में रह रही थी और इनकी जो एक भांजी भी थी जो इस घर में थी, जो दोनों कत्ल हो गई हैं। तो ये जो मुलजिम है इसने पुलिस को ये बताया है कि जी मुझे ये शुबा था कि ये जो मेरी बहन हमारे घर में रह रही है और जो मेरी भांजी है उनके मामला दुरुस्त नहीं हैं। और इसने पुलिस को ये बताया है कि मेरी बहन जो है उसका मुझे शक था कि उसके किसी के साथ नाजायज़ ताल्लुकात हैं। ये ख़बर आप शायद सुन चुके हों और मैंने कल भी ज़िक्र किया था कि शायद ये मामला नाजायज़ ताल्लुकात का जो मुझे नज़र आ रहा था और पुलिस ने भी इब्तदाई तफ्तीश में जो बताया था, पुलिस ये बताती है कि पोस्टमार्टम किया गया उसमें ख़वातीन के जिस्म के ऊपर तशद्दुद के निशानात भी हैं। लेकिन पुलिस इस चीज़ को इन्वेस्टिगेट कर रही है, जो डेवलपमेंट मैं आपको बता दूं, पुलिस जो है वो इस चीज़ को इन्वेस्टिगेट कर रही है कि ओके, अगर इसको ये शुबा था कि इसकी बहन और भांजी या फ़र्ज़ करें बहन उसके किसी के साथ नाजायज़ नाजायज़ ताल्लुकात हैं, तो ये घर में दाखिल हुआ, क्योंकि इसके वालिद की मैं आके गुफ्तगू भी आपको सुना देता हूँ। इसके वालिद ने कहा कि जी मुझे हमें किसी पे शक नहीं है, लेकिन पुलिस को अब जो वालिद ने बताया उसने कहा कि जब ये घर में आया, मैंने अपने वालिद कहता है कि मैं बेटी को छोड़ के आया, जब घर आया ये मामला हुआ हुआ था, छोटे बेटे को बुलाया जिसकी बीवी जिसकी बीवी की भी इसमें डेथ हो गई है, उसको बुलाया, वो आया तो उसने देखा, फिर उसने उसको बुलाया, तो वो कहता है कि जब ये घर आया तो इसकी कोहनी, हाथ और राइट साइड के हाथ की उंगलियां उसके ऊपर फ्रेश कट्स थे, जैसे छुरी से कट लगते हैं। तो मैंने इसे पूछा ये किस चीज़ के हैं, तो ये को मुझे कोई प्रॉपर जवाब नहीं दे सका, जिसकी वजह से मुझे शक हुआ कि खुदा न खास्ता घर का ये सारा जो मामला हुआ है इसने ही ना किया हो। तो इसलिए उस, उसने पुलिस को नाम दिया बिलाल का। बिलाल बिलाल को इसने पुलिस ने इन्वेस्टिगेट किया। बिलाल ने यह बताया कि जी मुझे ये शक था। पुलिस ये इन्वेस्टिगेट कर रही है कि जी आ, अगर इसने मारना भी था तो इस बहन को मारता आ, या भांजी को, माँ को, अच्छा फिर उसके अलावा भी चार लोगों को कत्ल करना महज इस शुबा के ऊपर कि जी इनके किसी के साथ, मेरी बहन के किसी के साथ नाजायज़ ताल्लुकात थे, तो ये जो है पुलिस अभी इसको मानने के लिए तैयार नहीं है। पुलिस बहरहाल पुलिस ने अपनी तफ्तीश का दायराकार बढ़ाया है और पुलिस ये चेक कर रही है कि जी क्या आया वाकई ऐसा है जैसा बताया जा रहा है या जैसा ये मुलजिम एतराफ़ कर रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये आ, मामला मल्टीपल इसके जो है वो आस्पेक्ट्स हों, इसके कोई मल्टीपल पहलू हों। ऐसा ना हो कि इस मामले में माँ, बेटी, ये बाकी जितने भी लोग थे इन सब को, और फिर एक बच्ची जो है वो कैसे बच गई आखिर बच्ची को, ये भी अब मुलज़िम भी बता बता नहीं रहा कि उसने बच्ची उसके इन्होंने छुपा दी थी, इसको पता नहीं चला था, बच्ची को इसने खुद छोड़ दिया, क्या आया बच्ची को इसने खुद बेड के नीचे फेंका है या जो भी मामला था, क्योंकि जिस बेड के नीचे वो तीन माह की बच्ची थी उसी बेड के ऊपर जो है उस बच्ची की माँ की गला कटी लाश पड़ी हुई थी। पुलिस इस चीज़ को जो है वो मज़ीद इन्वेस्टिगेट कर रही है। अब जो है इसके अलावा पुलिस को जो आला कत्ल है उसके हवाले से भी पुलिस कहती है कि इसने बता दिया है कि जी घर में छुरी पड़ी थी और मैंने उसी से किया था, और सीसीटीवी कैमरे वगैरह की फुटेजेस भी जो है वो सारी चीज़ें पुलिस जो है अपने कब्ज़े में ले रही है ताकि इसको मज़ीद जो है वो कंफर्म किया जा सके कि आया ये जो बात की जा रही है ये कंफर्म है भी सही या नहीं है। अब मैं आपको सुनाता हूँ कि जो इस घर के सरबराह मोहम्मद फ़ारूक हैं उन्होंने इस वाक़ये को कैसे नरेट किया है, उन्होंने कैसे बताया है, बेटी को छोड़ने गया, वापस आया, नहीं खुला था और ये सारा कुछ हो गया। सुन लें मोहम्मद फ़ारूक क्या कह रहे हैं, फिर आगे इसके ऊपर थोड़ी सी बात करते हैं।
क्या मैं आया तो मैं घर पे नहीं था, मैं घर पे नहीं था, अपनी बड़ी बेटी को छोड़ने गया था इसके घर पे। वापसी में मैं आया, पीछे से हमारे बेटे की गाड़ी ख़राब हो गई थी, एक्सल टूट गया था, तो वहाँ पर मैं था। छोटा बेटा भी वहीं था, बड़ा बेटा भी वहीं था, समझे। और फिर मैं आ गया, मैं मैं इधर आ गया, ढाई बज रहे थे, पौने तीन ढाई बज रहे थे। मैं जब दरवाज़ा बजा रहा हूँ, कोई खोल नहीं रहा है, तो लॉक था, चाबी थी मेरे पास, तो खोल के मैं अंदर आ गया। मैंने देखा तो मेरी बेटी पड़ी हुई है, बेटी पड़ी हुई है। मैंने फिर आप छोटे बेटे को फ़ोन किया, मैंने जल्दी आ जा अली। अली जैसे आया, बोला, मैंने बोला अली ये देख क्या हो गया। बोला पापा ये क्या हो गया, मैंने पता नहीं। मैंने देख तेरी माँ को ढूंढ, समझे। तो इसकी माँ को ढूंढने सामने गया तो सामने इसकी बीबी पड़ी हुई है। मैंने अभी तेरी माँ को ढूंढने, माँ को ढूंढा, माँ इधर पड़ी हुई है। फिर हमने छोटी एक बच्ची भी थी हमारी, बच्ची फिर बाहर वो गैलरी में पड़ी हुई है।
तो आप इस इलाके में या इस फ्लैट में कब से रिहाइश कर रहे हैं?
दस साल हो गए जी।
दस साल हो गए। इससे पहले कहाँ रहते थे?
इससे पहले गार्डन पे रहते थे, समझे।
ये वाक़या पेश आया आप घर पे नहीं मौजूद
मैं तो ढाई बजे आया, ढाई बजे के बाद ही आया मैं।
उससे पहले आप जब गए उस वक्त सब नॉर्मल था, कितने बजे
बिल्कुल बिल्कुल खुशी से खाना वाना खा के, समझे।
किसी से कोई दुश्मनी?
नहीं नहीं, सब बैठ के सब उन्होंने खाना खाया, जितने बच्चे थे, दूसरी बेटी आई भी थी, उसने भी खाना वाना खाया, मैंने खाया, सब उन्होंने खाना खाया। मैं खुद बल्कि उधर से स्टूडेंट से बिरयानी लेके आया था, मैं उन्होंने बिरयानी बैठ के खाते, खाना वाना खा के चले गया, मैं नीचे उतर गया। फिर मेरी बड़ी बेटी ने बोला कि पापा मेरा घर छोड़ गया। मैंने चलो घर छोड़ने गया तो उधर इलेक्ट्रिशियन का काम था, तो बंदा भी आया, उधर बैठे, बताया कि भाई लाइट नहीं आ रही ऐसे वैसे। तो बोला दो बजे हम, दो सवा दो बजे मैं निकल गया वहाँ से।
इनके साथ कोई दुश्मनी वगैरह कोई?
नहीं नहीं, कोई दुश्मनी किसी से नहीं है, जिसकी कोई है ही नहीं दुश्मनी।
अल्लाह माफ़ करे जी, बहुत ही खौफनाक सूरत हाल और इस मामले को लेकर इतना तू गैरतमंद, पहले अपनी बीवी भी छोड़ दी, पता नहीं उस पर भी इसने क्या मामला था, मुझे तो ये ख़ुद भी एक नफ्सियाती मरीज़ लग रहा है। और फिर बाद में जो है भी बहन के ऊपर इल्ज़ाम लगा के और फिर उसके बाद भांजी को, बहन को और पूरे घर वालों के साथ ये सारा मामला करना, अल्लाह पाक जो है वो सबको अपनी ज़बान में रखे। अल्लाह ऐसे ज़ालिमों से, ऐसे जो जुनूनी होते हैं उनसे अल्लाह सबको अपनी ज़बान में रखे। इंशाअल्लाह इस मामले के ऊपर और बाकी मामलात के ऊपर जो भी डेवलपमेंट्स आती रहेंगी आपसे ज़रूर इसके ऊपर बात करते रहेंगे। अपनी दुआ में याद रखा करें जी। अल्लाह सबका हामी नासिर हो, अल्लाह इस मुल्क का हामी नासिर हो, इसके खिलाफ साजिशें करने वालों को नाबूद करे, ज़ालिमों को इबरत का निशान बनाए, मज़लूमों को इंसाफ मिले। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दें। Pakistan ज़िंदाबाद। अल्लाह हाफिज़।